Ram Ram my plant lovers, कैसे हैं आप सब? तो देखिए, ये मैंने अपने तसले में आलू गिर गए थे ये। अभी मैंने गेंदे के फूल निकाले हैं इसमें से, और ये आलू पता नहीं छिलके इसमें बीच में ही रह गए थे। क्या हुआ था, मैंने पहले भी इसमें वीडियो डाला है। अब ये निकालते हैं, देखते हैं कैसे, क्योंकि मैंने इसमें मेथी उगानी है। मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकती, और आलू अभी छोटे ही होंगे क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था इनको। अभी मैंने जो गेंदे के फूल लगाए तो वो अब मैंने ट्रांसप्लांट कर दिए हैं क्यारी में। तो बस इनको आलूओं को निकाल लेते हैं, जितने भी हैं कच्चे पक्के जैसे भी हैं, क्योंकि मुझे अभी इसमें मेथी उगानी है। तो क्यों अब गर्मियों में थोड़ा सा ऐसा होता है, कई बार परांठे परूंठे या किसी में डाल दो सब्जी सब्जी में आलू की में, तो अच्छा फ्लेवर आता है। अब मेथी मार्केट में तो मिलनी नहीं है, या तो फिर कसूरी मेथी इस्तेमाल करो या, और मेरे को मेथी बहुत अच्छी लगती है फॉर एवर, तो मैं पूरा साल मेथी रखती हूँ अपने घर में। बरसातों में भी मैं यहाँ बालकनी में रख देती हूँ ताकि बारिश के छींटे ना पड़े। और देखते हैं अब आलू तो इसमें क्या ही निकलने पर चलो जितने भी निकल रहे हैं, क्योंकि ये एक ही पौधा था, ये छोटा सा आलू गिर गया था इसमें, तो होगी आलू की। तो देखो मैंने खेती कर ली, अब आ रही है मेथी की। तो ये देखिए कितना छोटा सा आलू है, सबसे बड़ा दुनिया का आलू। तो ये तो चलो अब आगे का वीडियो जिसके लिए मैंने डाला है वो करते हैं स्टार्ट। तो मेथी उगाने का प्रोसीजर करते हैं। बस कर भाई, साइड ले जाए इनको। अब ये मेथी मैंने रात को भिगो दी थी ताकि थोड़ी जल्दी ग्रो हो जाए। रात को भिगो दीजिए तो थोड़ा टाइम कम लगता है ग्रो होने में। बस ये मैंने हाथ से लकीरें इस तरह से खींच दूंगी जैसे क्यारी बनाते हैं। तो अब देखो तसले में कितनी आएगी, जितनी आएगी उतनी ठीक है, थोड़ा बहुत काम तो चलेगा। तो वही गमले तसले में उगाओगे तो ऐसा ही होगा, पर ये चलो फ्लेवर के लिए काफ़ी है फिर भी। बस इसको इस तरह से डाल दीजिए आप। बस एक्सपेरिमेंट करते रहिए, कहीं ना कहीं कामयाबी तो ज़रूर मिलती है। काम करते रहिए, मौसम मत देखिए कौन सा मौसम है, इसमें ग्रो होगा कि नहीं होगा। देखिए मैं हर मौसम में हर चीज़ का आनंद लेती हूँ और मुझे अच्छा लगता है। इतना होगा कि सफलता नहीं मिलेगी, वैसे नाइन्टी परसेंट तो मुझे सफलता मिल ही जाती है, बट मैं हर सीज़न में आनंद उठाती हूँ हर चीज़ का। तो उगा के देख लेते हैं अपना क्या जा रहा है। मेथी तो मैं हमेशा ही उगाती हूँ, मेथी का तो मेथी धनिया तो मेरे घर में होता ही होता है, तो इसके बिना तो हमारा गुजारा नहीं है। बस इसमें थोड़ा थोड़ा अब मिट्टी डाल के ऐसे पानी डाल दीजिए, क्योंकि एकदम बर्तन से डालोगे तो ये सारे दाने ऊपर को आ जाएंगे, बस हाथ से डालना है आपने। तो ये मैं अपडेट दिखाऊंगी आपको अब। अब ये मेरी तीसरे दिन की अपडेट है। देखो मेथी भीगी हुई थी तो देखो कितना सुंदर इसमें फुटाव आया है। तो तीसरे दिन की अपडेट है और ये छठे दिन की है। देखो और ये है, अब एक महीना हो गया है, मैं बीच में वीडियो बनाना भूल गई थी, थोड़ा काम ऐसा आ गया था। तो ये मेरी एक महीने की अपडेट है। और अब ये थोड़ा थोड़ा तोड़ने लायक हो गई है, क्योंकि तोड़ेंगे, प्रूनिंग करेंगे इसकी, तभी हमारी ये ज़्यादा गुच्छों में आएगी, ज़्यादा बढ़ेगी तो थोड़ा थोड़ा इसको अब तोड़ना पड़ेगा, तभी ये थोड़ी हैवी हो जाएगी फिर। तो बस इस तरह से आप पिंच करके निकाल लीजिए और अपने आटे में डाल दीजिए। बस एक एक परौंठा तो आपको नाश्ते में मिल ही जाएगा इसका। तो उसके बाद फिर आनंद लीजिए, क्योंकि पिंचिंग करने के बाद ही काफ़ी हो जाती है।